दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाल आपके लिए परिजनस के बारे में जिसका डीमांड मार्केट में बहुत ही जादा है और यह बिजनस दो बहुत ही सिंपल है और ऐसे बिजनस करने वाले रोगों की चंख्या जो है बहुत ही कम है जैनि अगर आप इस बिजनस को करते हैं तो 100 नहीं कह सकते हैं लेकि 99% परसेंट है कि आप इस बिजनस में सक्षेस हो सकते हैं तो दोस्तों यह बिजनस पहुत ही सिंपल है आगे हम आपको इस बिजनस के बारे में पूरी डीटेल से बताएंगे दोस्तों आज हम बात करेंगे एल्यूमिनियूम फॉइल कंटेनर बिजनस के बारे में दोस्तों आज कल हर चीज होम डिलिवरी में आने लगी है इवन फूड भी आजकल हम जादा से जादा होम डिलिवर करते हैं इसके अलावा अगर हम सफर पर जा रहे हैं तो वहां पर भी हम फूड साथ में लेके जाते हैं तो जिस कंटेनर में यह फूड आता है उसे कहते हैं एयूमिनियूम फॉइल कंटेनर दोस्तों इसकी खासेत ही होती है कि इसमें फूड जो है वह गरम का गरम रहता है ताजा रहता है और सबसे अच्छी बात ये है कि ये जो container होता है ये recyclable होता है तो इससे pollution का भी कोई खत्रा नहीं होता है तो आए दोस्तो अब हम देखते हैं कि इस business को करने के लिए कौन सी machinery के आश्यक्ता होगी इसमें कितने costing लगेगी इसमें कितने raw material लगेगा इसमें कौन से license लगेंगे आज हम इसी बारे में discussion करेंगे तो दोस्तो बने रहे ये वीडियो में अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को subscribe करतीजे और दोस्तो इस वीडियो को like जरूर कीजेगा आए दोस्तो देखते हैं इस business के बारे में दोस्तो अगर बात की जाए इस business को start करने के लिए area की तो आपको industrial area में ये business को start करना होगा लगबग लगबग आप इस बिजनस को करने के लिए 1500 स्क्वेर फिट से तो 2000 स्क्वेर फिट के एरिया में आप ये बिजनस को स्टार्ट कर सकते हैं उस एरिया में आपको electricity भी commercial लेने होगी और वहाँ पर पाने की विवस्था भी अच्छी खासी होनी चाहिए तो आईए दोस्तो अब हम देखते हैं कि इस बिजनस को करने के लिए हमें कौन सी machines के आपशकता होगी और कौन से वाले raw material के आपशकता होगी दोस्तो इस बिजनस को करने के लिए दो टाइप की machines आती है एक होती है semi-automatic एक होती है fully-automatic आप अपके budget के हिसाब से यह machines को खरीद सकते हैं अगर आप semi-automatic machines खरीदना चाहते हैं तो यह आपको लगब लगब हो NHEC 15 Lakh से तो 8 Lakh के बीच में और अगर आप full-lay automatic machine खरीदना चाहते हैं तो यह हो जाएगए आपको 20 लाग से तो 25 लाग के बीच में हैं दोस्तो आप अपने budget के साफ से इन machines को खरीच सकते हैं अब रहा सवाल इस business को यह machines को कैसे चलाते हैं तो दोस्तो जो आप machine खरीचते हैं तो वहाँ के जो उस company के engineers होते हैं वह आखर कि आपको परसनल लेवल पर इसका training देते हैं कि यह machine कि चला ही जाती है और इस बिजनस को किस तरह से किया जाता है दोस्तों अगर बात की जाए इसके राव मैटेरियल की तो आपको इंडियामार्ट.com पर देड़ सो रुपे से तो दो सो रुपे के बीच में पर केजी के हिसाब से इसकी अलुमिनियम फॉइल शीट खरीदी होगी जो आप अपने बजेट के हिसाब से खरीद सकते हैं इसके अलावा आपको जरुवत होगी पैकिंग बॉक्सेस की जिसमें आप जब आपका प्रोडक्शन कंप्लीट हो जा तो जिन बॉक्सेस में आप रख करके इसे भेजोगे उन बॉक्सेस की भी आपको इसमें रहो मट्रीयल में जरौत होगी दोस्तों अगर बात की जाए इस बिजनस में लगने वाले मैंपावर की तो आपको सबसे पहले तो दो श्किल्ड वरकर रखने होंगे इसके अलावा अधर जो काम होते हैं उसके इसाप से तीन और इसकिल्ड पोना बुनके रिडी हो जाता है तो आपको दो सेल्समेन भी रखने होंगे जो आपका प्रोड़क की मार्केटिंग कर सके दोस्तों अगर बात की जाए इस बिजनस में लगने वाले लाइसेंस की तो सबसे पहले तो आपको उद्योग आधार का लैसेंस लेना होगा इसके बाद आपको इसमें ट्रेड लैसेंस भी लेना होगा इसके बाद आपको लगेगी जरुवत नो पॉलुशन के लैसेंस की अगर आप ये business को शहर में कर रहे हैं, city के अंदर आता है, तो आपको no pollution का license भी बहुत जादा इसमें important होगा इसके अलावा आपको लगेगा GST का number और जो भी आपके local level पर जो license लगते हैं, वो भी आपको लेने होंगे दोस्तो अगर बात की जाए इसमें loan की, तो ये जो business है, इसमें मुद्रा लोन ले सकते हैं, और भी government की कई scheme से, जिसे जाकर के आप जो nationalized bank होते हैं, वहाँ पर जाकर के आप check कर सकते हैं, तो दोस्तो अब हम देखते हैं, इस business में लगने वाली marketing के बारे में दोस्तो सबसे पहले हम देखेंगे कि आपके targeted customer इस business में कौन हो सकते हैं, जैसे कि होटेल से, रेस्टोरेंट है, सुपर बजार है, शोरूम से, होलसेल वाले जो लोग है, वो भी आपके targeted customer हो सकते हैं, इसके अलावा जैसे railways है या जहाँ पर travel जादा होता है, ऐसे इसमें जो home delivery food बनाई जाते हैं, वो लोग भी आपके targeted customer हो सकते हैं, तो दोस्तो इसके marketing के लिए आपको 2-3 person, salesman आपको रखने होंगे, जो इन सारी जगों पर जाकर कि विजिट करके आपके लिए order ला सकते, तो दोस्तो इसका लिए marketing है, इसमें बहुत जादा brand की ज़रा ज़रू सकता है, लेकिन आपको manufacturing के साथ साथ इसके marketing पर भी उतना ध्यान देना होगा, तो दोस्तो ये थी all our basic information इस business के बारे में, हम इसी तरह के innovative ideas लाते रहते हैं, तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है, तो इस वीडियो को जरूर जरूर लाइक कीजिए, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल एकन जरूर दबाए, ताकि आपको हमारी हर updates इसी तरह मिलते रहे, तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक क जरूर ये वन्दे मात्रमा